हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Nkeducation पर। आज मैं आपके लिए Mdsu वालों के लिए एक बहुत ही बुरी खबर लेके आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, जो विद्यार्थी प्राइवेट के अंदर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट देने वाले उन विद्यार्थियों के लिए बहुत ही बुरी खबर। अब ये विद्यार्थी नहीं दे पाएंगे प्रैक्टिकल के जो एग्ज़ाम है उनमें अपना फॉर्म है वो अप्लाई नहीं कर सकते। प्राइवेट स्टूडेंट के लिए बुरी खबर ये जो भी वीडियो है वो प्राइवेट स्टूडेंट जरूर देखे। Exam form भरने से पहले ये वीडियो जरूर देख ले, अन्यथा आपको ज़िंदगी भर पछतावा रह जाएगा। तो मित्रों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है। यदि वीडियो पसंद आओ तो लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो ऐसी ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए दोस्तों, हुआ यूँ कि आज की मैं आपको दैनिक भास्कर की ऑफिशियल कटिंग बता देता हूँ। देखिए आप यहाँ से पढ़ सकते हो, अब प्राइवेट विद्यार्थियों को नहीं मिलेगा प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट, एकेडमिक काउंसलिंग में रखा जाएगा प्रस्ताव। पूरा वीडियो देख लेना, फिर आपको जो बात है वो समझ में आ जाएगी। Mdsu यूनिवर्सिटी से प्राइवेट विद्यार्थी के तौर पर परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों के लिए बुरी खबर है। प्राइवेट फॉर्म भरने वाले विद्यार्थी अब प्रैक्टिकल वाले विषय नहीं दे पाएंगे। कुलपति प्रोफेसर आरपी सिंह ने इसी सत्र से इस प्रतिबंध को लगाने की तैयारी की है। हालांकि इस पर आखिरी निर्णय एकेडमिक काउंसलिंग से लिया जाएगा। यह मंजूर होने के बाद बॉम्ब के में इसका अनुमोदन करवाकर इस निर्णय को इसी सत्र में लागू कर दिया जाएगा। Mdsu यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट प्राइवेट विद्यार्थियों को अब प्राइवेट विद्यार्थियों के लिए प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट अलॉट नहीं करेगा। इस संबंध में एक प्रस्ताव एकेडमिक काउंसलिंग में रखने के लिए तैयार किया जा चुका है। इस प्रस्ताव में पास होने के बाद प्राइवेट विद्यार्थियों के पास केवल बीए बीकॉम के ही विषय रह जाएंगे। यूनिवर्सिटी प्रशासन का तर्क है कि तर्क है कि किसी भी अन्य यूनिवर्सिटी में प्राइवेट विद्यार्थियों को प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं दिए जाते हैं। सभी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नियमित विद्यार्थियों के लिए लिए होते हैं। प्रैक्टिकल्स होने के कारण विद्यार्थी है वो बहुत ही ज़्यादा कॉलेज आते हैं और अपनी रेगुलर स्टडी कर पाते हैं। आमतौर पर देखा गया कि साइंस संकाय में पढ़ाई होती है, लेकिन जो प्रैक्टिकल होने के कारण उनमें नहीं होती है। प्रैक्टिकल अंकों में धांधली रोकने के लिए किया गया प्रस्ताव। यूनिवर्सिटी प्रशासन से तर्क है कि प्राइवेट विद्यार्थियों को प्रैक्टिकल के नाम पर जमकर धांधली की जाती है, उनको जमकर लूटा जाता है। इस संबंध में कई बार शिकायतें भी सामने आई है, लोगों ने शिकायतें भी की है इसके सर हमारे प्रैक्टिकल के इतने पैसे ले रहे। इस संबंध में कई बार शिकायतें भी सामने आई है, लेकिन ठोस कार्रवाई नहीं होती है। इस धांधली को रोकने के लिए प्राइवेट विद्यार्थियों के लिए प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं अलॉट करने का प्रस्ताव बनाया है। अब यह प्रस्ताव 26 नवंबर को होने वाली एकेडमिक काउंसलिंग की बैठक में रखा जाएगा। यह मंजूर होने के बाद इसे 26 नवंबर को होने वाली बॉम्ब बैठक में अनुमोदन के लिए रखा जाएगा। इसके बाद ही यूनिवर्सिटी ने प्राइवेट परीक्षा फॉर्म को कवायद शुरू होगी। इसका मतलब कि उनतीस नवंबर तक फॉर्म कहीं पे स्टार्ट नहीं होने वाले हैं। कहीं भी प्राइवेट विद्यार्थियों को प्रैक्टिकल विषय नहीं दिए जाते हैं। प्रस्ताव बनाया गया कि एकेडमिक काउंसलिंग में इसे अप्रूवल के लिए रखा जाए। प्रोफेसर आरपी कुलपति, MDSU university. Thanks for watching full video.